दोस्तों, जो ये महीने रहते हैं इसमें हम फ्लावरिंग प्लांट्स के साथ साथ succulents के पौधे भी बहुत आसानी से अपने गार्डन में लगा सकते हैं।
इसीलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम
succulents के बारे में बात करेंगे कि आप कौन से succulents अभी लगा सकते हैं, बहुत ही ईजी टू ग्रो हैं। और ये सभी जो succulents हैं ये मैंने प्लांट ऑर्बिट से लिए हैं, इनकी वेबसाइट भी है और इंस्टाग्राम पेज भी है, आप ज़रूर जाके चेक करिएगा। मुझे इनकी वैरायटी है succulents की बहुत ज़्यादा पसंद आई है, तो आज हम इनकी अनबॉक्सिंग करेंगे। तो आप देख सकते हो हमारे पास जो बॉक्स है वैसे तो सही लग रहा है, और ये मैंने दो दिन पहले ऑर्डर किए थे क्योंकि उत्तराखंड पंजाब के पास ही है, तो इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार दिन ज़्यादा से ज़्यादा लग जाएंगे, पर मेरे यहाँ पे दो दिन में ये पहुँच गया था। और इन्हों की जो पैकिंग है वो भी बहुत बढ़िया थी। मैं सभी जो आप देख सकते हो succulents आपको दिखाऊंगा अभी एक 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 करके। आप देख सकते हो सबसे पहले हम देखते हैं कौन सा सक्यूलेंट है हमारे पास। और दोस्तों अगर आप सक्यूलेंट लगाना चाहते हो तो आप अभी लगा सकते हो, आपको ज़रूर लगाने चाहिए। और ये जो है हमारे पास फर्स्ट सक्यूलेंट, और ये दो पौधे हैं, शायद ये एक ही पौधा है, उसके दो स्टेम्स थी। और आप देख सकते हो पौधा बड़ा हेल्दी है और इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ी सी जो जड़ें हैं इसलिए सुखाते हैं ताकि जो मॉइस्चर है वो ज़्यादा फंगस ना दे दे ट्रांसट टाइम में, तो इसीलिए ये पहले सुखाने पड़ते हैं दो तीन दिन। और ये आप देख सकते हो दूसरा सक्यूलेंट। और ये दोस्तों जो दूसरा प्लांट है हमारे पास, मैंने कुछ पौधे मंगाए हैं, इनके पास बहुत सारी वैरायटी है जो आपको वेबसाइट पे जाके और ज़्यादा बढ़िया तरीके से पता चलेगा। कैटेगरी वाइज इन्होंने सभी कैटेगराइज किए हुए हैं, तो आपको बहुत अच्छे से पता चल जाएगा। और ये है हमारा तीसरा प्लांट, ये मुझे सबसे बढ़िया लगा, इसके रेड कलर के लीव्स हैं। और ये है हमारे पास नेक्स्ट वन। और मैं आज दोस्तों आपको लगा के भी दिखाऊंगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा कौन सा आपको पॉटिंग मिक्स लेना चाहिए। और ये आप देख सकते हो दोस्तों हमारे पास जो नेक्स्ट प्लांट है, इसमें भी बहुत बढ़िया तरीके से जो ग्रोथ हो रही है, और शायद इसका एक स्मॉल बेबी प्लांट भी है साथ में। और हमारा ये नेक्स्ट प्लांट है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, मुझे नाम थोड़े से इनके कम पता है, पर मैंने अभी जब मुझे पता लगे कि मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए जब भी सक्यूलेंट की केयर बनाऊंगा तो आपको डेफिनेटली बताऊंगा मैं। और ये सभी जो मैंने प्राइस रेंज की अगर बात करूं, ये मुझे 90 टू 120 या फिर 50 रुपीज़ के भी हैं, कुछ वाले कोई 60 रुपीज़ वाले भी हैं, तो मिक्स मैंने वैरायटीज़ मंगवाई हैं। और ये है हमारा नेक्स्ट वन प्लांट, ये भी बहुत हेल्दी लग रहा है, इसमें भी दो स्टेम्स थी। और इसमें थोड़ा सा जो रेड कलर है, जैसे आप लीव्स में देख सकते हो, जो मुझे बहुत बढ़िया लगा है। सक्यूलेंट को दोस्तों जब भी आप लगाते हो याद रखें ज़्यादा इनके आसपास आपने मॉइस्चर नहीं रखना। जैसे बारिश जब होती है मानसून में बहुत ज़्यादा नमी रहती है आसपास, वो चीज़ों से आपने बचा कर रखना है, अदरवाइज़ succulents आपके चल जाएंगे अगर आप इसकी बढ़िया तरीके से केयर करोगे। और ज़्यादा गर्मी में भी आपने इसको एक्सपोज नहीं करना है धूप के साथ, तो थोड़ा सा ये प्रॉब्लम करता है। अदरवाइज़ succulents आप गार्डन में रख सकते हो या फिर रूम्स में रख सकते हो, ईजी टू ग्रो है और ब्राइट एरिया पे रखें। और ये हमारा अगला पौधा, इसका मुझे नाम लक्ष्मी कमल लग रहा है और ये भी दोस्तों बहुत बढ़िया है। जब मैंने ये लिए थे थोड़े से, जब हम आते हैं ट्रांसिट से तो ये टाइम लेते हैं, एक दो दिन में ये बहुत अच्छे से हार्डी हो गए थे, मतलब इनके जो लीव्स हैं बहुत ज़्यादा हार्ड हो गए थे और बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहे थे। succulents का पॉटिंग मिक्स भी थोड़ा सा अलग रहता है, इसलिए मैं वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ कि आप कैसे उनको लगा सकते हैं।
एंड में आप ज़रूर देखिएगा। और ये हमारा नेक्स्ट वन प्लांट है, ये भी मुझे बहुत बढ़िया लगा। आप देख सकते हो इसके बीच बीच में पत्तों का जो नंबर ऑफ जो लीव्स हैं बहुत ज़्यादा हैं हर एक आप देख सकते हो पार्ट पे, और मुझे ये बहुत बढ़िया लगा। I hope मैं इसको जल्दी से और ज़्यादा वो इसको प्रोपेगेट कर पाऊँगा जिसके साथ और ज़्यादा लगेंगे। और यह है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, इसका भी मुझे नाम पता है। आप देख सकते हो इसके छोटे छोटे जैसे पर्ल्स मोती होते हैं वैसे इसकी जो हर एक स्टेम के साथ पत्ते निकलते हैं, तो राउंड शेप के पत्ते होते हैं और पत्तों से इसको प्रोपेगेट किया जा सकता है। बहुत ही ईजी टू ग्रो है। और ये मैंने प्रोपेगेट भी कर ली है, दो तीन मैंने पॉट्स में लगा दिए हैं। I hope अभी ये छः महीने लेंगी और उसके बाद ये पूरी तरह से बास्केट को भर देंगी। और ये हमारा अगला है, ये भी दोस्तों बहुत बढ़िया था जो सक्यूलेंट आप देख सकते हो। इसका जो पत्ते थे बहुत बड़े थे और थिक भी थे, और इसके दो चार पत्ते जो मुझसे टूट गए थे मैंने उनको फेंका नहीं है, उनको भी लगा दिया है और वो जल्दी से प्रोपेगेट कर जाएंगे क्योंकि ये पत्तों से ही ज़्यादातर प्रोपेगेट हो जाते हैं। और ये हमारा अगला पौधा, और इसमें भी दोस्तों दो पौधे थे, तीन पौधे थे। एक छोटा बेबी प्लांट भी देख सकते हो। मुझे हेल्दी लगे जो प्लांट्स, सबसे बड़ी बात है। और सभी में कोई भी प्रॉब्लम या इशू नहीं था। और जो जहाँ से मैंने मंगवाए हैं प्लांट ऑर्बिट उत्तराखंड में है, उनका जो मेन जो सभी फार्म है, और वहाँ पे तो बहुत अच्छे से सक्यूलेंट लगते हैं। सभी जगह सक्यूलेंट वहाँ से ही जाते हैं मोस्टली, क्योंकि वहाँ का एनवायरनमेंट सभी वैरायटीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आपको वैरायटी सक्यूलेंट की वहाँ पे मिलेंगी। तो succulents का आपको बहुत ज़्यादा वहाँ पे मिलेगा, आप जाके भी विज़िट कर सकते हैं उत्तराखंड में। और आप देख सकते हो ये सभी प्लांट्स हैं जो अब हम लगाएंगे। आप देख सकते हो ये जो मेरे पास अपडेट है ये पाँच दिन बाद का है। मैंने इनको जो सीडलिंग ट्रे होती है उसमें मैंने लगा दिया था, क्योंकि मेरे जो पॉट्स ऑर्डर किए हुए थे वो अभी आने थे। आप देख सकते हो इनको मैंने लगाया है अभी, जो पाँच दिन बाद आपके रिज़ल्ट देख सकते हो। सभी के पत्ते बहुत अच्छे से ओपन हो गए हैं और सभी ब्राइट कलर आप देख सकते हो। कलरफुल भी बहुत लगते हैं सक्यूलेंट। मैं चाहूँगा कि मैं और ज़्यादा ऐड करूँ वैरायटीज़। अभी मैं दस पंद्रह दिन बाद एक बार देखूँगा अगर मुझे और वैरायटीज़ मिली। और दोस्तों इसके लिए जो पॉट मिक्स लेना चाहिए उसको हम देख लेते हैं। आपको सेवेंटी परसेंट सैंड लेना है, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा और कोई चीज़ें नहीं थी जो मेरे पास घर पे अवेलेबल थी, मैं उसके साथ बना रहा हूँ। तो आप सैंड ले सकते हैं। सैंड दोस्तों इसीलिए लेते हैं क्योंकि इसमें पानी नहीं रुकता है। succulents की सबसे मेन वजह गलने की यही होती है कि उसमें पानी ज़्यादा हो जाता है। और दूसरा है कोकोपीट। आप कहेंगे कोकोपीट बिल्कुल भी लेनी नहीं चाहिए, पर मैं थोड़ी सी कोकोपीट डालता हूँ। पहले भी मैंने सक्यूलेंट लगा के देखे हैं तो इसमें कोई इशू नहीं होता। सिर्फ पंद्रह परसेंट आपने टोटल जो पॉट के लिए लेनी है, उससे ज़्यादा आपने नहीं लेनी, नहीं तो मॉइस्चर ज़्यादा भर सकता है। वैसे ये पोरस बनाने के लिए मिट्टी को बहुत अच्छा रहता है और ज़्यादा मॉइस्चर कम होने के कारण भी आपके पौधे अच्छे से ग्रो नहीं कर पाते हैं। और यह है कंपोस्ट। कंपोस्ट भी दोस्तों आप डाल सकते हो। जो मैंने ली है ये रेगुलर जो हमारे पास काउडंग कंपोस्ट होती है वो ली है। आप वर्मी कंपोस्ट, लीफ कंपोस्ट कोई भी ले सकते हैं, पर याद रखें पंद्रह परसेंट से ज़्यादा नहीं लेनी है। थोड़ी सी कंपोस्ट एसिडिक होती है, काफ़ी बार पौधों को ख़राब भी कर देती है। और ये दोस्तों कोको कॉयर है। जब मैंने कोकोपीट ली थी और उसमें थोड़ी बहुत निकली थी, इसको मैं क्या करूँगा, नीचे गमले के जहाँ पे इसके ड्रेनेज होल्स होते हैं उनको मैं ढकने के लिए या फिल करने के लिए यूज़ करूँगा। इसके साथ पोरोसिटी भी मेंटेन रहती है और पानी जो पौधों में रुकता नहीं है और मॉइस्चर ज़्यादा भी नहीं जाता बाहर। और आप देख सकते हैं इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। इसमें आप दोस्तों जो हमारे पास ईंट होती है उसके टुकड़े भी डाल सकते हैं। काफ़ी जो हमारे यहाँ पे ग्रेवल्स होती हैं उनको भी डालते हैं हमारे जो ग्रोअर्स रहते हैं। तो अलग अलग पॉटी मिक्स है, ये परफेक्ट नहीं है पॉटी मिक्स, मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए स्पेशल भी एक आता है जिसमें परलाइट डलती है, वो चीज़ें आप डाल सकते हैं। और ये दोस्तों मेरे पास स्मॉल पॉट्स हैं जो मैंने तीन इंची के मंगाए हैं, क्योंकि मैं ज़्यादा बड़े नहीं लगाना चाहता था। पहले इसमें ग्रोथ अच्छी हो जाएगी तो हम इसको ज़्यादा बड़े में ट्रांसप्लांट कर देंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ड्रेनेज होल्स भी इसमें बहुत अच्छा है, मुझे पॉट्स की ये बात बहुत बढ़िया लगी। और इसके नीचे हम क्या करेंगे, कोको कॉयर को थोड़ा सा डाल देंगे, जिसके साथ जो चार जो उसमें ड्रेनेज होल्स हैं बड़े बड़े, तो वो ढक हो जाएंगे। और ऊपर से हम जो इस मिट्टी के साथ जो मिक्सचर हमने बनाया है उसमें हम फिल कर देंगे। और अभी हम निकालते हैं, ये देखिए पाँच दिन हुए हैं इसको लगाए हुए, पर फिर भी इसने बिल्कुल जकड़ लिया है। और इसमें पानी बहुत डालना पड़ता था मुझे ट्रे में, क्योंकि छोटे सेल्स थे, इसलिए सक्यूलेंट पानी जैसे थोड़ा सा सूख जाता था, इवेपोरेट हो जाता। succulents वैसे इतना ज़्यादा पानी नहीं लेते हैं, पहले इनके जो पत्तों में वाटर बहुत ज़्यादा स्टोर रहता है। आप देख सकते हो मैंने नॉर्मली लगा रहा हूँ, जो मेरे पास सक्यूलेंट होते हैं इसके बीच में से आपने अच्छा सा होल कर कर लगाना है। और जो एचिवेरियाज हैं, लक्ष्मी कमल है, ये थोड़े से आपको लगाने ढंग से पड़ेंगे, क्योंकि थोड़े से जो डिफ़िकल्टी से लगते हैं हाथ से। अगर आपके पास ट्विग्स हैं उसके साथ आप लगा सकते हैं पकड़ कर उसको, उसके साथ ज़्यादा अच्छे से लगेंगे। और इसका आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है, आपने ऐसे ही इसको अंदाजे से नहीं लगाना है, नीचे से मिट्टी को पूरा दबाना है, जिसके साथ क्या होगा, एयर पॉकेट्स हैं वो नहीं रहेंगे, जिसके साथ जो फंगस जैसी प्रॉब्लम्स हैं वो आपके पौधे में नहीं आएगी। पटकना भी आपने नीचे से, आप देख सकते हैं दस बारह बार मैंने इसको अच्छे तरीके से सॉइल को सेटल करने के लिए नीचे पटका है, और जिसके साथ ये बहुत बढ़िया तरीके से अभी प्लांट हो गया है। और ऐसे ही दोस्तों आपने सभी पौधे लगाने हैं। याद रहे आपने बहुत अच्छे से पानी देना है एक बार सिर्फ, उसके बाद आपने पानी चेक करके देखना है, ज़्यादा नहीं देना है, क्योंकि अगर हम दो दो दिन बाद इनको पानी डालते रहेंगे देखकर तो ये अच्छे से ग्रो नहीं हो पाएंगे। इनको कम से कम तीन या चार दिन तक आप देखें कि मिट्टी कैसी है, उसके अकॉर्डिंग आप पानी देखें। अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा भुरभुरी है या फिर आप कह सकते हैं इसका कलर बहुत लाइट हो गया, तब आप पानी डालें, अदरवाइज़ थोड़ा सा वेट आप कर सकते हैं। अलग अलग पौधों की सक्यूलेंट में भी अलग अलग इसकी नीड हो सकती है पानी की, तो आप देख कर डालें। धीरे धीरे से आपको पता लग जाएगा कि कौन सा पौधा कितना पानी मांगता है। और जो मेरे पास पत्ते थे, थोड़े बहुत जो पत्ते रह गए थे या फिर ट्रांसिट के टाइम साथ में आते हैं जो थोड़े से निकल जाते हैं, तो उनको भी मैंने लगा दिया, क्योंकि प्रोपेगेट ये आसानी से हो जाते हैं और ऊपर से इनका सीज़न भी चल रहा है। सो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप ज़रूर जाके एक बार succulents देख सकते हैं उनकी वेबसाइट पे, या फिर आप सक्यूलेंट लगा भी सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अगर आपको और वीडियो चाहिए रिगार्डिंग succulent plants तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपके लिए ज़रूर बना दूंगा। So thank you for watching and please please subscribe.